ते कि दो डूट के फूर की अग्ली कडि में आप सभी का हार्दिक स्वागत हार्दी कविनंदर हैं माता भगवती प्राकृतिक आहर केंद्र में हमने अभी तक बहुत सारे रसाहार सीखे हैं और आप इसको घर में उप्योग भी तो आज हम कुछ नया रसाहर सीखने जा रहे हैं वह है आपका आज पाइनेपल का जूस जिसे हमारा अनास भी कहते हैं तो चलिए इसको शुरुआत करते हैं कि इसको कैसे सिखा जाता है अच्छा बताया आपने, यह पाइंपल जो है, उसको अनानस भी बोलते हैं, और उसके दो प्रकार होते हैं, दो प्रजाती होते हैं, पदा है आपको? पहले तो हमें भी नहीं मालूम था लेकिन जब खरीदारी करने गए तो राजा और राणी पाइने पल लेना ज्यादा अच्छा होता है। बनाइगे आप सभी तयार है सीखने लिए अन्त तक हमारी साथ बने रही है यह जो पाइनेपल है उसकी जो छिलका है वो बहुत हाड होता है तो उसको बहुत करीने से काटना पड़ता है बड़ा चाकू लेना पड़ता है और जैसे एक ग्लास जूस आपको बनाना है तो आपनी डालेंगे एक घिलास से कम, इतना रूबे इतना पानी डालना है वैसे जूसर जो हो उसमें तो आप सीधा डाल और बहुत ज्यादा उसमें पानी तो डालना नी पड़ता है सीधा जूस दूस निकल जाता है इसma थोड़ा सा गुमाने के लिए अधा या आधा से भी कम इतना पानी डालना पड़ता है इसके थोड़े आप लाब भी बताईए हमें जरूर कि बन जाए उसके बाद बताते हैं थोड़ा देरिये रखें लाब तो बहुत है पका अनानस होता है वो मीठा होता है और थोड़ा खटा पन उसमें होता है खट मीठा टेस्ट होता है बच्चों को और मैलाओं को ज्यादा अच्छा लगता है और आपको यह पताई कि यह पेट के कुरूमी को नाश करता है पाइनेपल बाद करता है और बीमारी में जैसे बुखार बुखार है तो उसमें भी हम पाइनेपल का जूस कहते हैं पीने के लिए क्योंकि जितना अन्न कम जाए और पाचन में सुविधा हो तो उसको अच्छा रहता है और जब बुखार वगेरे आता है तो डियाइडेशन शरीर में पानी कमी होती ही है तो इसमें आप जितना यह प्रवाई लेंगे फाल के रूप में तो प्रोटीन उसमें है और इसमें व और आपको स्वास्त के लिए अच्छा रहता है तो देखिए बंद कर त्यार हो गया है कितना सुंदर कलर है इसका आप देशते हैं सफेद क्रीमी तो यह राजा हमने पाइनेपल रजू हमारा अब इसको आप टेश्ट भी करो तो पता चले ना कैसा है तो यह पाइनेपल ज प्रवाही जादा लेना चाहिए तो यह जो हमारे आयुर्वेद में जो बताया गया है कि हमें प्रवाही ज्यादा लेना चाहिए क्योंकि पेट को उसके कम मेहनत पड़ती है और जितना ज्यादा हम रस और यह लेंगे तो यह प्रकृति की आउशदी फारमसी है फाल और तरकारी जो है वो प्रकृति की फारमसी है और इसका जो रस है वो सुक्षम भाग है तो वो हमारा शरीर में आउशदी के रूप में भ प्रसंद रहता है हम शरीर तन से मन से प्रसंद रहते हैं और पूर्ण रुपेन स्वास्थ कहा जाता है जिसको तो ये हमारा पाइनेपल जूस बनके तयार हो गया और अब हम अगली कड़ी में दूसरा नया कुछ देखेंगे तब तक के लिए सभी को दन्यवाद नमस्कार झाल